नमस्कार दोस्तों, ये एक महिला का पाम है और इनकी एज थर्टी फोर और सेवन मंथ की हो चुकी है। इनका एक लाइन का सवाल है, जो दूसरा सवाल था वो मुझे नॉलेज नहीं है और इनका एक ही सवाल है, लाइफ में पैसा कैसा रहेगा। आपको पैसा व्यवस्थित रहेगा आपके जीवन में, पर थोड़े समय के बाद, थोड़े साल अभी भी संघर्ष मुझे दिख रहा है। मैं लाइनों के द्वारा आपको दो फोटोग्राफ का यूज़ करके मैं आपको लाइनों के द्वारा व्यवस्थित समझाऊंगा। जब किसी व्यक्ति के हाथ में ऐसी सीधी रेखा हो तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होता है और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ता है। ये पाम रेक्टेंगल प्लस स्क्वायरिश दोनों गिन सकते हैं। सेल्स और मार्केटिंग में भी एक्सपर्ट होते हैं और बैठे-बैठे कार्य करने की इच्छा शक्ति होती है और मेहनती भी होते हैं। पर ये पेशे से डॉक्टर है तो सेल्स और मार्केटिंग तो साइड में रह जाता है, पर इनकी मानसिकता उस तरह की रहती है। फर्स्ट फैलेंज नुकीला कम है तो इधर उधर ध्यान भटकता है। सेकंड फैलेंज बहुत बड़ा है तो ऐसे लोग लॉजिक के साथ, तथ्यों के साथ अपनी बात रखने में एक्सपर्ट होते हैं। पर ये अंगूठा मांसल कम है। जब आपका मांसल नहीं होता, पैडिंग कम होती है, तो व्यक्ति कॉम्प्रोमाइज नेचर का होता है। फर्स्ट उंगली का फर्स्ट सिरा मुड़ रहा है तो थोड़ी सी धार्मिक भावना होती है और ये दोनों उंगलियां लगभग सेम लग रही है। जुपिटर की हल्की सी बड़ी है। जुपिटर की उंगली को देख लेते हैं, हल्की सी बड़ी है तो थोड़ा सा ईगो प्रॉब्लम भी रहता है ऐसे लोगों में, बहुत ज़्यादा नहीं होगा, हल्का सा रहेगा। तो ये व्यक्तिगत तौर पर नुकसान देता है। तो जब भी इस तरह की स्थिति पैदा हो तो उसे निगलेक्ट करने की आदत डालिए। ये उंगली फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुंच रही तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, money मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट नहीं होता, कमज़ोर होता है। अब इनके इंक लगे हुए पाम पर चलते हैं। बुध पर्वत पर एक खड़ी लाइन, ये अगर लाइन है तो आंख मूंद के कह दीजिए कि व्यक्ति बुढ़ापे में भी पैसा आएगा जीवन में, पैसे की कमी नहीं रहेगी बुढ़ापे में भी। और दो तीन लाइन है और बुध पर्वत भी काफ़ी उभार पर है, तो ऐसे लोग दिखने में सुंदर होते हैं, वाणी मीठी होती है शहद की तरह, बिजनेस माइंडेड होते और दो चार भाषाओं के जानकार भी होते।
अब यहाँ पर एक अच्छी सी यश साइन भी है, इनको जीवन में यश भी प्राप्त होगा। अब इनकी साइन को देखने की कोशिश करते हैं कितनी बड़ी साइन है। एक बड़ी मुश्किल से इन्होंने काफ़ी मेहनत की, पर एक जगह पर आभास हो रहा था और ये चीज़ मैं दूसरे फोटो में भी कंफर्म करूँगा आपके सामने ही। यहाँ पर इस तरह की साइन बन रही है। हाँ, बहुत बड़ी साइन तो नहीं है, पर साइन छोटी भी नहीं है, तो पैसा तो ये अच्छा कमाएंगे। अब एक और जगह पर संकेत है इनके हाथ में, वो यहाँ पर इसी साइन को देखने के लिए, ये देखिए यहाँ पर भी ये बन रही है और एक संकेत यहाँ पर भी नजर आ रहा है। पर ये साइन होती तो ये सवाल इस तरह का ना पूछते, क्योंकि इस ये बहुत अच्छा पैसा देती है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, ये वीडियो देखने के बाद आप यहाँ का ज़रूर क्लोजअप लेना। अगर ये साइन दिख गई तो आपके पास पैसों की अच्छी खासी बरसात होगी। आपने जो सोचा नहीं होगा उतना पैसा आपके पास आएगा। और यहाँ पर जब तिल होता है, अच्छा है, इनका शादी से शादी का मूड भी नहीं है, पर ये तिल अगर यहाँ पर शनि पर्वत पर हो तो ऐसे लोगों को पति पत्नी के बीच में भरपूर विवाद होता है। और कई लोगों को शादी के पहले अगर रिलेशन हुआ हो, इनको तो शादी करनी नहीं है, और शादी के पहले अगर रिलेशन हुआ हो तो भी उसका दुखद अंत हो जाता है इस तिल के कारण। पर नेगेटिव एक ही बार देता है। और कई लोगों को ऐसा भी देखा गया है कि शादी होती है और दो साल दूर रहना पड़ता है, पति पत्नी दो साल तक दूर रहते और कई लोगों में विच्छेद होते भी नहीं देखा है, केवल दो साल तक झगड़ते रहते। इस पर मैंने पूरा वीडियो बनाया हुआ है, सरकार पामिस्ट्री चैनल पे आप देख सकते हो। और एक बढ़िया सी सूर्य रेखा है, तो ऐसे लोगों को कंफर्टेबल इनकम होती है जीवन में, कंफर्टेबल। यहाँ पर एक विद्या रेखा भी बनी हुई है, व्यक्ति को बेसिक नॉलेज अच्छा खासा होता है और लोग इनको पूछ पूछ कर भी काम करते हैं और इनका व्यवसाय ही वैसा है, डॉक्टरी का व्यवसाय है तो नेचुरल है, पूछ पूछ कर काम करेंगे ही।
और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी ज़्यादा लोग पूछ पूछ कर काम करेंगे। और ये पार्ट जब उभार हो तो व्यक्ति को सुबह उठने में अच्छा लगता ही नहीं, बहुत आलस्य फील होता है। पर एक बार बेड से उतर गए फिर व्यक्ति एक्टिव रहता है। जुपिटर की ओर जाने वाली लाइनें दो चार फायदा देती है। ससुराल पैसे वाला या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है। जो भी कार्य करेंगे बड़े स्तर का करेंगे, यानी जॉब भी करेंगे तो बड़े स्तर का और खुद का भी काम करेंगे तो बड़े स्तर का। सरकारी लाभ जो इनके जीवन में है, ये सरकारी डॉक्टर है। और चौथा चीज़ पॉलिटिकल लाभ, तो कई लोगों को चारों लाभ प्राप्त होते, किसी को तीन, किसी को दो और किसी को एक लाभ प्राप्त होता है। और ये साइन अगर कंप्लीट होगी तो ऐसे लोगों को धर्म के प्रति जो आस्था होती है वो डिफरेंट होती है। ये किसी को बता भी नहीं पाते और किसी को बता दिया तो वो अगला समझ भी नहीं पाता। जुपिटर माउंट बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब है। इस तरह का जुपिटर माउंट पारिवारिक और सांसारिक समस्याएं देता ही है। तो अभी ये पारिवारिक समस्याएं तो इनको रहती होगी, शादी हुई नहीं है तो सांसारिक समस्याओं का तो सवाल ही नहीं आता। मैं इसका चाहेंगे तो मैं उपाय दे दूंगा इनको। एक लाइन और ये दो लाइन, ये व्यक्ति को मल्टीपल इनकम देती है। पामिस्ट्री, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह के मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाएगा। सेवा भावी और धार्मिकता, ये चार चीज़ों की ओर इशारा जाता है। अंदरूनी मंगल अगर उंगली दबाने से जनरली स्किन तो कोई भी दबती ही है, पर बहुत ज़्यादा नरम होगा मंगल पर्वत, मुझे ऐसा लग रहा है ये नरम होगा मंगल पर्वत, तो शारीरिक ऊर्जा आम इंसान से कमज़ोर रहती है। और अगर उंगली दबाने से ज़्यादा दबता नहीं होगा तो शारीरिक ऊर्जा अच्छी खासी रहती है व्यक्ति में। बाहरी मंगल मध्यम टाइप का है, नॉर्मल टाइप का है, पर कभी किसी से बहुत एनर्जी से मिलेंगे, कभी किसी से सेफ्टी लेकर मिलेंगे। और यहाँ पर हंड्रेड परसेंट इनको लिखने की आदत होगी। और कई लोगों को जीवन में देखा है इस तरह की जिनके साइन होती है, इनकी किताबें भी छपती है।
चंद्र पर्वत नॉर्मल है, पर फिर भी मैं कहूँगा विदेश यात्रा का मौका अवश्य मिलेगा इनको, क्योंकि देखिए ये लाइनें इस तरफ जा रही है तो ये विदेश यात्रा तो करवाएगी इनके जीवन में। और अगर ये ट्रायंगल बना, ये यहाँ पर मुझे थोड़ा सा डाउट है, अगर ये ट्रायंगल कंप्लीट यहाँ पर जॉइंट होती है ये लाइन तो ये ट्रायंगल बनता है। तो ऐसे लोग या तो कवि होते या विदेश से धन प्राप्ति के योग बनते जीवन में। और ये स्क्वायर साइन कंप्लीट होगी तो व्यक्ति सच्चाई पसंद इंसान होता है, उसे झूठ पसंद नहीं आता। एक ट्रायंगल का फॉर्मेशन यहाँ पर भी बनता हुआ दिख रहा है, पर यहाँ पर भी ये ओपन होती हुई वस्तु दिख रही है और सेम स्थिति यहाँ पर भी नजर आ रही है। पर विदेश घूमने का मौका जरूर मिलेगा। हाँ, यहाँ पर ये ट्रायंगल गिन सकते हैं इसको। विदेश से धन प्राप्ति के भी योग बन सकते हैं आपके जीवन में। और आज नेट का ज़माना है, कब कौन कहाँ से अर्न करे। सोशल मीडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म हो गया है कि व्यक्ति कहीं पर भी बैठ के कहीं से भी अर्न कर सकता है। और एक चीज़, आपकी जीवन रेखा चंद्र पर्वत पर जा रही है। इस तरह की जब चंद्र पर्वत पर जाती है रेखा, तो ऐसे लोग अपने जन्म स्थल से थोड़ा सा दूर चले जाए तो ज़्यादा विकास करते हैं, और ये कभी ना कभी दूर लेकर जाती जरूर है अपने जन्म स्थल से। शुक्र पर्वत इतना उन्नत नहीं है, पर यहाँ लग्जरी की लाइन जरूर है इनके हाथ में। ये देखिए, ये शुक्र टाइप की रेखा और ये जो शाखाएं निकलती है, भविष्य में अच्छी खासी लग्जरी लाइफ जियोगे आप, अच्छी खासी। और शुक्र पर्वत नॉर्मल है, जैसी ज़रूरत होती है वैसा शुक्र पर्वत है। बहुत ज़्यादा लग्जरी के पीछे भागना भी पसंद नहीं करते और बहुत ज़्यादा लग्जरी से दूर भी नहीं भागते। हृदय रेखा देखे तो यहाँ से स्टार्ट हो रही है और हृदय रेखा पर बहुत सारा इश्यू है, पर एक सर्टन एज आने के बाद ये पूरे पैसे की तरफ झुकाव आ जाएगा और यह एज होगी इनकी लगभग वर्तमान समय में छत्तीस सैंतीस के आसपास ज़्यादा पैसे की तरफ झुकाव आएगा इनका। उसके पहले थोड़े से आदर्शवादी रहेंगे, उसके बाद सुबह उठते ही पैसा सूझेगा इनको, कामुक भावना। और तीसरी चीज़, कभी-कभी फिजिकल बनना यानी हाथ पैर उठाना।
और ये जो लाइन है ये सेवाभावी स्वभाव की ओर इशारा जाता है। ऐसे लोग अपने मित्रों को, सगे संबंधियों को पैसा देते और वो पैसा वापस नहीं आता। और ये लाइन माँ बाप की सेवा करने वालों के हाथ में रहती है और ये फ्लड लाइन है। व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। माइंड लाइन बहुत बड़ी माइंड लाइन है और दोनों के बीच में गैप है। जब माइंड लाइन में गैप हो तो ऐसे लोग बहुत ज़्यादा जिद्दी होते हैं, किसी के कंट्रोल में काम करना पसंद ही नहीं आता। पर परिवार को ज़रूरत पड़ी तो सबसे पहले ये लोग खड़े रहते और उसकी ज़रूरत मिटी वहाँ से निकल जाएंगे। और ये माइंड लाइन सीधी चलकर अप टू एंड तक जा रही है। तो ऐसे लोग कोई ना कोई ज्ञान लेते ही रहते, फालतू नहीं बैठते। और थोड़ी सी वेवी है तो विचारों में भी अप डाउन आता रहेगा इनके, एकदम स्थिर दिमाग नहीं रहता, थोड़ी सी वेवी है पर बड़ी है तो बुद्धि प्रतिभा के धनी होते। तो ये सारा एडवांटेज इनके हाथ में दिख रहा है। इनकी जीवन रेखा को भी देखें तो एक लाइन मुझे यहाँ पर दिख रही है, ये लगभग 27 के आसपास। अगर ये लाइन यहाँ पर स्टॉप होती होगी तो इस पीरियड में कोई रिलेशन हुआ होगा, नहीं तो ये राहु रेखा हम गिन सकते हैं। फिर उसके बाद 29 में एक रेखा ने काटा, फिर 31 में काट रही है रेखा, फिर 33 में काट रही है, फिर अभी वर्तमान में भी एक रेखा ने काटा है। है छोटी छोटी राहु रेखा, पर ये भी डिस्टर्ब तो करती है। और 36 37 के आसपास ये पीरियड इनके जीवन में बदलाव वाला रहेगा। या तो देश बदलेंगे, या घर बदलेंगे, या शहर बदलेंगे। और इसी समय देखिए बहुत बड़ा ऑफशूट भी है, तो कोई ना कोई अच्छी खबर भी इनको जीवन में मिलेगी। प्लस माइनस 1-2 ईयर, क्योंकि यहाँ पर जीवन रेखा स्टॉप होकर दूसरी जीवन रेखा निकल रही है, तो ये बदलाव वाला पीरियड रहता है। फिर 39 के आसपास एक राहु रेखा काट रही है, सॉरी 39 के आसपास एक राहु रेखा काट रही है।
सॉरी ये थर्टी नाइन है। और एक बड़ी रेखा काट रही है फोर्टी टू के आसपास। अगर ये लाइन जॉइंट होगी यहाँ पर तो ये भी रिलेशन करवाती है। पर महिलाओं के हाथों में रेखा इतनी बारीक होती है कि कितनी भी कोशिश करे इतनी स्पष्टता नहीं आती जो हम एक्सपेक्ट करते हैं। ये लाइन और इसी जगह पर एक ऑफशूट भी है, तो कोई ना कोई सफलता भी इनको मिलेगी। अगर ये टच नहीं करती होगी या काट के आगे चलती होगी तो फिर राहु रेखा हो जाएगी, तो इस समय काफ़ी बड़ा प्रॉब्लम फेस करेंगे। फिर उसके बाद 44 और 45 में दो छोटी राहु रेखा है और एक 50 के आसपास राहु रेखा है और एक 53 के आसपास है और 54 में एक बहुत बड़ा ऑफशूट है। उसके बाद कोई राहु रेखा इनके हाथ में नहीं है, होगी तो भी छोटी छोटी है, उसका कोई मतलब नहीं रहता। और केवल एक जो 42 वाली है वो थोड़ी सी बड़ी है, बाकी सारी छोटी छोटी लाइन है। बहुत ज़्यादा तकलीफ आई तो 42 में आ सकती है अगर वो राहु रेखा नहीं होगी, और अगर वो माइंड लाइन को टच करती होगी तो इस समय ये ना करते हुए भी इनकी शादी होगी, क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग लाइन है। अब इनका जो प्रश्न है शादी आ, पैसे का, उसको हम देखेंगे। उसके पहले कट देख लेते हैं। एक कट थर्टी सेवन में भी है, उसके पहले भी एक कट है थर्टी फोर के आसपास भी। ये एक कट उम्र फोर्टी वन में है, फोर्टी फोर में है, और एक कट ये लगभग फोर्टी सिक्स के आसपास है और ये फोर्टी फाइव के आसपास है। अब इनके बार बार sarkari job होने के बावजूद भी इनकी धन रेखा अलग अलग वे में चल रही है। ये साइड में लाइन है, ये कोई ना कोई दूसरी इनकम शो करती है, एक्स्ट्रा इनकम या फिर किसी और की इनकम घर में। अब ये एक लाइन चली, यहाँ तक चलकर यहाँ स्टॉप हो रही है, उसके पहले एक और लाइन निकल रही है और ये लाइन यहाँ से बिगड़नी चालू हुई एज ऑफ थर्टी थ्री के आसपास या थर्टी टू के आसपास, पर उसके पहले भी कोई ऐसी दमदार स्ट्रॉन्ग लाइन नहीं थी। उसके बाद ये डिस्टर्ब हुई और उसके बाद और डिस्टर्ब होते हुए यहाँ दिख रही है। तो ये पीरियड तक इस फोटोग्राफ के हिसाब से अगर मैं जेन्युइनली गिनूँ तो थर्टी नाइन तक इस फोटोग्राफ के हिसाब से इनके पास पैसे नहीं बचेंगे। और यहाँ पर एक बदलाव आएगा इनके जीवन में कमाई के माध्यम में।
ये थर्टी नाइन से लेकर थर्टी एट से लेकर इस पीरियड तक फोर्टी वन तक। उसके बाद और एक लाइन चेंज हो रही है और ये चलकर आगे तक जा रही है अप टू फिफ्टी टू तक। ये कोई ना कोई इनकम इनको देगी। इसके बाद और एक लाइन निकल रही है, तो आगे मुझे नहीं लगता ये sarkari job ज़्यादा समय करे और ये एक्स्ट्रा जो इनकम होती है या फॉरेन से इनकम या सेवा देकर पैसा कमाना, ये साइड की लाइनों से मिलता है। ये लाइन भी यहाँ से स्ट्रांग हो रही है अप टू एज 44 के आसपास से। और इनकी अगर धन रेखा भी देखें तो 44 के आसपास से ही मजबूत बन रही है, बहुत ज़्यादा मजबूत इस फोटोग्राफ के हिसाब से। उसके बाद कोई ज़्यादा तकलीफ नहीं है। हाँ, तकलीफ आएगी तो इस पीरियड में आएगी 46 के आसपास, ये हैवी तकलीफ आएगी आपको, ये रेखा बहुत ज़्यादा तकलीफ देगी। बाकी बहुत जगह से पैसा अर्न करोगे आप, कई जगह से, जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी, पर आफ्टर 44, 45 के बाद तो बहुत ज़्यादा उन्नति आपको होते हुए समय है। आपको 40-42 तक का तो राह देखना है और बहुत ज़्यादा फिर 45 से जो गाड़ी दौड़नी चालू होगी अप टू बुढ़ापे तक गाड़ी दौड़ती रहेगी। पर कई माध्यमों से आपके हाथ में पैसा लिखा हुआ, कई माध्यमों से, तो मुझे नहीं लगता आप sarkari job कंटिन्यू रखो, कहीं ना कहीं आप ड्रॉप कर दोगे। और यहाँ पर भी कोई ना कोई बदलाव आएगा आपके जीवन में 41 की एज में या 38 की एज में। अब आपका दूसरा फोटोग्राफ भी है, वो थोड़ी सी पहले अच्छी कहानी बता रहा है। ये फोटोग्राफ 37 तक अच्छी लाइन नहीं बता रहा, पर उसके बाद ये लाइन काफ़ी सुंदर होकर आगे बढ़ रही है और इसमें ये बिना कटकुटे आगे बढ़ रही है। यानी मुझे लगता है आपके जीवन में 38 में या तो आप अपर पोस्ट पे चले जाओगे, डिपार्टमेंट भी चेंज हो सकता है, कोई ना कोई स्थानांतरण जरूर होगा, बदलाव जरूर आएगा, या आप जॉब छोड़ दोगे, दो में से कोई ना कोई एक वस्तु होगी। और ये फोटोग्राफ के हिसाब से ये लाइन काफ़ी बढ़िया, यहाँ से फिर आपको बरकत होते हुए दिख रही इस फोटोग्राफ के हिसाब से। और ये साइड की लाइन है, ये एक्स्ट्रा इनकम की लाइन है, जो आपको ये लाइन से ज़्यादा पैसा मिलना चालू होगा। मैंने जो एज बताई 45, 46 से एक्स्ट्रा इनकम, और ये बहुत सारी जगह से आपके पास पैसे आने की शुरुआत हो जाएगी।
यानी ये टर्निंग पॉइंट आपके जीवन का होगा 45 46। यहाँ से स्टेप बाय स्टेप इनकम के स्रोत काफ़ी बढ़ेंगे आपके, कई जगह से पैसा आएगा और काफ़ी सुंदर लाइन है। अब दोनों फोटो 38 तक तो एक ही कहानी बता रहे, वो फोटोग्राफ 42 तक अलग कहानी बता रहा है और ये फोटोग्राफ 38 से ही सुनहरा भविष्य दिखा रहा है। तो आपको अब दो जगह पर ध्यान देना है। एक तो ये साइन देखनी है आपको, अगर ये रही तो आपके पास आपने सोचा नहीं होगा उससे अच्छा पैसा आपके पास आएगा। और एक यहाँ पर फोकस कर लेना, इस जगह पर केवल ये 2-3 साल का जो पीरियड है उस पर फोकस करना है बस। बाकी यहाँ तक की कहानी दोनों फोटोग्राफ एक ही तरह की बता रहे। 38 तक तो आपको संघर्ष लिखा हुआ ही है, पैसा बचेगा नहीं, खर्च ज़्यादा, इस तरह की स्थिति होगी और कम ग्रोथ। और ये फोटोग्राफ 38 के बाद काफ़ी बदलाव दिखा रहा है और वो फोटोग्राफ 42 के बाद अच्छा दिखा रहा है। पर मुझे लगता है ये फोटोग्राफ ज़्यादा सटीक है, मेरा जो आकलन है वो हिसाब से। तो 38 तक आपको वेट करना है, 38 में कोई ना कोई बदलाव आपके जीवन में ज़रूर आएगा। और ये लाइन भी अगर देखे तो अगर ये जॉइंट होती होगी तो 100% आपके जीवन में सहनाई बजेगी। और अगर ये साइन नहीं भी रही तो भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, ये साइन है आपके हाथ में। तो पैसा तो आप व्यवस्थित कमाओगे, कोई उसमें किंतु परंतु नहीं है। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।